गुडिवनिंग दोस्तो हमारे यूटूब चैनल टेक एजुकेशन में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो बिहार में एक बहुत ही बंपर बहाली निकल करके सामने आ रही है यहां दोस्तो यह प्रात्मिक विद्याले में जो 1-5 होता है उसमें परधान सिक्षक की बहाली डारेक्ट हो रही है यहां पे BPSC के माध्यम से इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस बताया जाएगा कि किस तरह के लोग इसको अपलाई कर सकते हैं के लिए क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए कि आपके पास अनुभाव होना चाहिए कितनी फीस है क्या सिलेवस होंगे और क्या इसका पुरा प्रोसेस है तो इस वीडियो को सुरू सब्सक्राइब करते हैं जो कि हम लोग बात करते हैं जो कि हम लोग जनरल में आते हैं उसमें जो है दोस्तों कुल 16,206 पदों की संख्या है जिसमें से 35% महिलाओं के लिए रक्षीट सीठ है उसके बाद है दूसरा आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग जो EWS में आते है 4046 पोस्ट है इसके लिए और 12 303 महिलाओं के लिए रिजर्ब को रखा गया है तीसरी कटेगरी है अनुसूची जाती जो SC होता है इसमें 6477 कुल पदों की संख्या है इसमें से ये टोटल 35% वेकें 35% अरक्षन जो है वो महिलाओं के लिए रखा गया है चौती जो कास्ट है वो है अनुसूची जन जाती जो ST होते हैं उसके लिए 418 पोस्ट है और उसमें से 124 महिलाओं के लिए है उसके बाद आता है EBC जिसमें 7290 सीट है और महिलाओं के लिए 2696 इसमें रिजर्ब रखा गया है उसके बाद आता है पिछड़ा वर्ग जो कि BC होता है उसमें 4861 और उसके बाद 1622 सीट जो है वो म रिखती है इसके इलावे देस्तों इसमें कुछ और स्पेसल सीट रखी गई है जैसे कि यहां पर देख सकते हैं कि सौतंतरता सिनानियों के जिने केंद्र दवारा पेंसन स्विक्रीत है उनके पोता पोती नाती नतनी के लिए जो है वो दो परसेंट के सीट को है रिजर्ब र रखा गया है तो यहां पर आप वेतन मान में देख सकते हैं कि प्रारंभिक वेतन प्रक्रम जो है वो 30,500 रूपी है और राज सरकार द्वारा समय समय पर किये जाने वाले वेतन पुर्ण रिक्षिन के लोक में परिवरतनी होंगे दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि जो स 31 परसेंट दिया जा रहा है और हर साल आपको 3 परसेंट का इंक्रिमेंट भी मिलता है और डिये में साथ-साथ इंक्रिमेंट होते जाता है तो यह कूल मिला करके उनका भी जो बैसिक सेलरी बनेगा वो लगभग 40 जर के आसपास बनेगा अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं सेक्षनिक योगिता की आखिर किन लोगों को ये फोर्म भरने के योग समझा जाएगा तो सबसे पहले जो इसमें योगिता है वो है भारत का नागरिक होना चाहिए और विहार राज का निवासी भी होना चाहिए उसके बाद जो दूसर जन जाती अतियन पिछड़ा वर्ग पिछड़ा वर्ग दिव्यांग महिला और आर्थिक रूप से जो इड़ी व्यास में होते हैं उन लोगों को पांच परसेंट की छूट दी जाएगी यानि उसके बाद दोस्तों यहां पर एक और चीज लिखावा है कि मौलाना मजरूल यह इंपोर्टेंट है कि मान्याता प्राप संस्था से डी एलेड बीटी बीएड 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 यह सब उतिर्न होना चाहिए आपको इनमें से कोई एक जो है ट्रेनिंग वाला कोर्स वो अपका कंप्लिट होना चाहिए यानि कि यह परसिक्षित सिक्षकों के लिए हैं जो और लेडी पहले से परसिक्षन प्राप्त कर चुके हैं उसके बाद दोस्तों चौथा जो है वो है कि वर्स 2012 यह उसके बाद नियुक्त सिक्षक है तू सिक्षक पातरता परिक्षा में उतिर्न हो एवं वर्स 2012 से पूर्वे नियुक्त सिक्षकों के लिए दच्षता पर परिक्षा हुआ था उसमें उत्तिरन होना अनिवार्ज है जो पहले पंचायत सिख्षा की बाहली होती थी 2012 से पहले उसमें टेट नहीं था जिनका टेट नहीं है वो दक्षता परिक्षा में उत्तिरन होंगे तभी इस फॉर्म को भर सकते हैं यहां पर एक और चीज़ आपको प्रेंटेट होता हैं वो दोनों यहां पे मानने होगा तो उसके बाद बात करते हैं अनुभाव की दोस्तो यहां पे अनुभाव की तौर पर आपको जो है आठ साल की लगतार सेवा आपके स्कूल में होनी चाहिए और आप जो है वो योगदान की तिती और परसिक्षन प्राप्ट करने की तिती जो आपके अंतिम तिती है उसी से ये काउंट किया जाएगा दियाँ आपके परसिक्षन के बाद से ही इसमें काउंट किया जाएगा और आप जो भी अनुभाव पर्मान पतर देंगे उसका जो डेट होना चाहिए अनुभाव पर्मान पतर पे वो 22 अप्रील 2022 से पहले का होना चाहिए आपको अपने स्कूल से पर्भारी से या फिर अपने हैड् लेट बाइस चार दोजर बाइस से पहले का होना चाहिए अनुभाव पर्मान पत्रे का फॉर्मेट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्सन में दे दूँगा यदि आप लोग को चाहिए तो आप नीचे कॉमेंट बॉक्स में उसे मांग सकते हैं मैं आप लोग को वो प्रभाइ नहीं की जाएगी प्रंतु अधिक्तम आयू सिमा दिनांक 1821 तक वारधक के सेवा निर्वित के उम्र जो 60 वर्स है निर्धारित है से अधिक नहीं होना चाहिए यानि कि आपका जो उम्र है वो 60 साल से ज्यादा नहीं होना चाहिए क्योंकि 60 साल में दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पे चैन परिकिरिया यानि कि सिलेक्सन का जो प्रोसेस है वो क्या हो जागा देश तो यह जो परिकिरिया है बाहली कि यह पूरा का पूरा जीमा दिया गया बीपीसी को बीपीसी के माधियम से यह आपका यह होगा कितने स्टेप में होगा यहाँ मैं आप लोग बता दूँ कि सबसे पहले जो है वो लिखित परिक्षा होगी लिखित परिक्षा में आपको जो है वो देड़सो परस्ण होंगे जो की वस्तुनिस्ट और बहुवे किलपियों होंगे इसमें समान अध्यान 75 रंग के लिए और डियलेड भी से 75 रंग के लिए यह दो ही वी से आप लोग को होंगे यह दोनों का सिलेबस भी मैं आप लोग को प्रभाइड करवा दूँगा कि क्या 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 आपको पढ़ना है और किसके टॉपिक पर आपको अस्टडी करना है तो यदि आपने चार कोश्चन का अंसर गलत दिया तो आपका एक नमर कड जाएगा और परिच्छा की जो अवाधी है वो पूरे दो घंटे की होगी इसके बाद दोस्तों जब आप लिखीत परिच्छा में पास हो जाएंगे तो इसमें कोई सच खातकार नहीं है यानि कि कोई इसमें इंटर्व्यू नहीं है डारेट अपकी बहाली ले लिजाएग इसमें अंक लाना होगा तभी वे पास कर पाएंगे अब बात करते हैं दोस्तों कि अरक्षन लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा तो अरक्षन में यहां पर देखिए साफसब लिखावा कि ऑनलाइन आवेदन पत्र में इंगीत कॉलम में अरक्षन का दावा नहीं क तो आपको सिधे जैनरल में कर दिया जाएगा जाती के अधार पर अरक्षन का लाव उन्यपद्वार को मिलेगा जिनका अस्थाई निवास पिहार राज में है जो बिहार के मुल नम्हास है उन्हे को हाँ क्या करना है अनुशूची जाती है हो मिद्वारों को निमनाकित प अप्छन का लाव नेना चाहती है तो वो अपने जाती और पन्मान पत्र जो भी बनवाएंगे वो अपने पीता के नाम से बनवाएंगे और पीता के एड्रेस पर ही बनवाएंगे अपने पती के नाम पर और अपने पती के एड्रेस पर बनाएंगे तो ये मानने नहीं होगा इसके बाद दोस्तों अगर हम लोग परिक्षा सुल्की की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं साफ साफ लिखावा है समान या भरतियों के लिए साड़े साथ सो रुपये का सुल्क लेएगा केवल बिहार राज के अनुसूची जाती और अनुसूची जन जाती के लिए 200 रुपये बिहार राज के अस्थाई निवासी सभी अरक्षित और रक्षित वर्ग महिला उमिदवारों के लिए 200 रुपये का सुल्क है दिब्यांग अभियर्तियों के लिए 40% या उससे अधिक क टाइम में आपसन आएगा तो वहाँ पे आपको कुछ बैंक का भी चार्ज देना पड़ेगा दोस्तो ये तो हो गया नोटिफिकेशन इसमें बहुत सारी बाते हैं अगर आपको और भी कुछ जानना चाहता है या फिर किसी तरह कोई प्रसन मन में है तो नीचे कमेंट बोक्स में आप अपना प्रसने ज़रूर पूछ सकते हैं आपको पूरी जनकारी दी जाएगी दोस्तो जिस दिन 28 सारीक से इसकी बहाली की जो परकिरिया वो शुरू हो रही है बीपेसी के माध्यम से और बीपेसी पे ही जो है इसका ओफिसल वेब साइट है उस पे आपको ये ऑनल वीडियो में धन्यवाद